हेलो डियर स्टूडेंट, आज हम देखेंगे capacitor charging and discharging process. देखो कि ये क्या है, ब्रेडबोर्ड, ये है LED, capacitor, resistor and 9 volt battery. हम सारे इसका कनेक्शन करेंगे। तो हमें पता है CAPACITOR CHARGING AND DISCHARGING में CAPACITOR क्या होता है, चार्ज होके डिस्चार्ज, चार्ज होके डिस्चार्ज, इमीडिएटली डिस्चार्ज हो जाता है। इसीलिए हमने क्या किया है, रेजिस्टेंस यूज़ किया है। तो CAPACITOR है कि वो डिस्चार्ज धीरे धीरे हो और ये एलईडी डिस्चार्ज होती है वो आपको दिखे। तो देखो बच्चों कि हमें एक सर्किट को ज्वाइन किया कि ऐसी सर्किट बनाया, बैटरी, बैटरी के पॉजिटिव के साथ रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस के सीरीज में एलईडी को ज्वाइन किया और बैटरी के साथ एंड रेजिस्टेंस एंड एलईडी के पैरेलल में हमने CAPACITOR का यूज़ किया। जैसे ही हम यहाँ से बैटरी के वायर कनेक्ट करेंगे तो पॉजिटिव से ऐसे करंट फ्लो होगा, एलईडी से करंट जाएगा ऐसे और CAPACITOR में भी जाएगा। तो एक CAPACITOR क्या होगा, फर्स्ट CAPACITOR होगा चार्ज होगा और एलईडी क्या होगी, ग्लो होगी। Then हमने ये बैटरी को रिमूव कर दिया। देखो यहाँ बैटरी को रिमूव कर दिया तो यहाँ से क्या हुआ कि अभी जैसे ही CAPACITOR क्या होगा, चार्ज हुआ था वो डिस्चार्ज होना स्टार्ट होगा और एज अ CAPACITOR है वो बैटरी की तरह वर्क करेगा और एलईडी है वो धीरे धीरे क्या होगी, डिस्चार्ज हो जाएगी और एलईडी ऑफ हो जाएगी। तो देखो बच्चों हम इसको एक्सपेरिमेंट के थ्रू देखते हैं। देखो हमारे पास क्या है, LED, CAPACITOR, resistor and 9 volt battery and breadboard. हमने ब्रेडबोर्ड के अंदर एलईडी को कनेक्ट किया, एलईडी के सीरीज में, सीरीज में हम कनेक्ट कर रहे हैं रेजिस्टर और एलईडी और रेजिस्टर के पैरेलल हमने ज्वाइन कर दिया CAPACITOR। अभी हम ये बैटरी को जो है वो CAPACITOR, LED और रेजिस्टर ये दोनों सीरीज में, ये क्या है इसके साथ पैरेलल में, और हम बैटरी को कनेक्ट कर रहे हैं पैरेलल। तो देखो अभी एलईडी जो है वो ऑन होगा और क्या होगा, चार्ज होगी। तो देखो अभी आपको ये एलईडी ऑन दिख रही है, मतलब एक CAPACITOR क्या हो रहा है, चार्ज हो रहा है। तो अभी हम बैटरी को क्या करते हैं, डिस्कनेक्ट करते हैं। तो कुछ ही समय के अंदर ये एलईडी जो है वो ऑफ हो जाएगा, that is called CAPACITOR discharging process. और अभी क्या हो रहा है, CAPACITOR डिस्चार्ज हो रहा है और एलईडी क्या हो जाएगी, ऑफ हो जाएगी।